Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप लोग? I hope खुश होंगे, अपनी लाइफ में एंजॉय कर रहे होंगे, हैप्पी होंगे। डियर, आप लोगों का बहुत सारा प्यार मिल रहा है, बहुत सारा सपोर्ट मिल रहा है। चलिए, सपोर्ट करने के लिए thank you so much. Dear, आज का जो टॉपिक है वो इस बात के ऊपर है कि आपके लाइफ में जो महिला है, जो महिला शत्रु है, जिसकी वजह से शायद आपने बहुत कुछ खोया है। तो डियर, आज बात महिला शत्रु की हो रही है। ये महिला शत्रु कोई थर्ड पार्टी हो सकती है, ये महिला शत्रु कोई आपके फैमिली मेंबर से मदर इशू हो सकता है या फिर मदर इन लॉ हो सकती है। तो जानने की कोशिश करते हैं कि इस महिला शत्रु का आपके जिंदगी में तबाही करने का क्या कर्मा हो सकता है, क्या इस महिला शत्रु को सजा मिलेगी जो इसने आपके जीवन में इतना सारा प्रॉब्लम क्रिएट करा है, इतनी सारी दिक्कतें खड़ी करी है। तो इस महिला शत्रु को क्या तकलीफ का सामना करना पड़ सकता है, कौन सी तकलीफें इस महिला शत्रु को कहीं ना कहीं फेस करनी पड़ सकती है, तो वो हम देखने की कोशिश करेंगे कि इस महिला शत्रु को क्या सामना करना पड़ सकता है आपके साथ में बुरा करने का, आपके साथ में बुरा करने का इस महिला शत्रु के साथ में क्या होने वाला है, क्या इसकी जिंदगी में होगा और डियर क्या इसके लाइफ में हो रहा है, वो सारी चीजें हम देखेंगे। एक तरह से इसका कर्मा देखेंगे कि ये जो महिला शत्रु है जिसने आपके लाइफ में इतनी प्रॉब्लम्स क्रिएट करी है, जिसने आपके जिंदगी में इतने सारे सिचुएशन खड़े करे हैं, इसको क्या सजा मिलेगी, इसको क्या सजा मिलेगी, क्या होगा इसका असली दंड जो इसने आपके साथ में किया है, क्या होने वाला है इसके साथ में। ठीक है, तो वो हम देखने की कोशिश करेंगे कि इसके साथ में क्या होने वाला है, क्या होगा इसके लाइफ में और कैसी रहेगी इसकी लाइफ। ठीक है, काफी कार्ड्स हमने लिए हैं डियर, तो चलिए देखते हैं वो महिला शत्रु जिसकी वजह से शायद आपने अपने रिलेशनशिप में ब्लॉकेजेस देखे, वो महिला शत्रु जिसकी वजह से शायद आपके मान सम्मान पर उंगली उठाई गई, वो महिला शत्रु जिसकी वजह से आपकी लाइफ खराब हुई है। तो चलिए देखते हैं कि वो महिला शत्रु जो है उसकी लाइफ में क्या होने वाला है, क्या दंड उसको मिलेगा ईश्वर की तरफ से, क्या दंड उसको मिलेगा यूनिवर्स की तरफ से, उसकी लाइफ कैसी रहने वाली है और क्या उसके हालात रहने वाले हैं, वो हम देखने की कोशिश कर रहे हैं। तो चलिए देखते हैं कि वो महिला शत्रु जिसने शायद आपको बहुत ज्यादा परेशान करा है, ये कोई भी हो सकती है, ये थर्ड पार्टी हो सकती है या फिर कोई रोमांटिक थर्ड पार्टी या फिर कोई फ्रेंड सर्कल से हो सकता है या ऐसा कोई जिसने आप पर बहुत नजर रखी है, आपके फैमिली मेंबर से हो सकता है। तो डियर, उसको कर्मा तो भुगतना पड़ेगा। उसकी लाइफ में बहुत सारे ब्लॉकेजेस मैं देख रही हूँ, बहुत सारी दिक्कतें मैं देख रही हूँ, ऐसी दिक्कतें, ऐसे ब्लॉकेजेस उसके जिंदगी में आ रहे हैं जिसके बाद धोखे पे धोखे उनको खाने पड़ रहे हैं। ठीक है, तो ये जो महिला शत्रु है आपकी, जिसने आपकी जिंदगी खराब करी है, चाहे ये महिला शत्रु आपकी वाइफ रही है या आपके फैमिली मेंबर्स में से कोई रहा है, चाचा बाबा या कोई भी उनके यहाँ की वाइफ रही है, तो किसी भी तरह की महिला की एनर्जी यहाँ पर निकल के आ सकती है। ठीक है, तो आपको पता होगा कि कौन सी महिला है जिसकी वजह से आपने अपना सब कुछ खोया है। क्या वो कोई रोमांटिक पार्टनर है, क्या वो फ्रेंड सर्कल से है, क्या वो आपके घर परिवार से है या आसपास से है, तो वो चीज हम यहाँ पर देखने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले तो डियर, आपके चरित्र को लेकर इस महिला ने बहुत ज्यादा अफवाह फैलाई थी। सबसे पहले यही मुझे दिख रहा है कि आपके ऊपर उंगली बहुत उठाई थी इस महिला ने। अगर ये मदर इशू में रही है या फिर पार्टनर की मदर इन मदर रही है या फिर मदर इन लॉ वाली एनर्जी है, तो डियर यहाँ पर ये महिला की एनर्जी आ रही है। मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि सिस्टर इन लॉ की भी एनर्जी यहाँ पर स्ट्रांगली निकल रही है, जिसकी वजह से शायद आपके ऊपर बहुत ज्यादा पाबंदी लगाई गई, बहुत ज्यादा झगड़े हुए आपके रिलेशन में, और डियर आपका ससुराल पक्ष में बहुत ज्यादा अपमान हुआ है, बहुत ज्यादा प्रॉब्लम आपके जीवन में आई है। सबसे पहले तो आपके चरित्र को लेकर बातें बहुत बनाई गई, आपके ऊपर ब्लेम करे गए, आपके काम पर उंगलियां उठाई गई, है ना। तो उस तरह की चीजें यहाँ पर दिख रही है कि आपके ऊपर बहुत ज्यादा गलत चीजें बोली गई है कुछ लोगों की तरफ से, मतलब कि आपने कभी सोचा भी नहीं था, लेकिन ये संबंध है ना तोड़ने वाले जो लोग हैं, ये महिला के द्वारा ही आपके सारे संबंध जो हैं वो कहीं ना कहीं टूटे हैं। तो आपका रिश्ता टूटा। सबसे पहले तो आपके फैमिली मेंबर्स जो थे उनकी नजरों में आप गलत ठहराए गए, आपके ससुराल पक्ष ने आपको गलत ठहराना शुरू कर दिया, आपका पार्टनर जो आप पे ट्रस्ट करता था इन महिलाओं के कारण, चाहे ये थर्ड पार्टी रोमांटिक पार्टनर रही है या फिर ये थर्ड पार्टी कोई फैमिली मेंबर्स रही है या फिर ये थर्ड पार्टी कोई मदर इशू रहा है, लेकिन इनकी वजह से आपको कहीं ना कहीं सारे संबंध तोड़ने पड़ गए हैं या फिर आपके संबंध, आपके रिलेशन टूट गए हैं। अच्छे खासे चलते हुए रिलेशन में ब्रेकअप करवाया है इन लोगों ने। देखिए, आपके जहां पर भी रिश्ते सही चल रहे थे, अगर आपकी मैरिज नहीं हुई थी या फिर आप अनमैरिड थे लेकिन आपका कोई रिलेशनशिप चल रहा था या फिर आपकी कोई शादी पक्की होने वाली थी, बातचीत चल रही थी, तो वहां पर भी इस महिला द्वारा इतनी ज्यादा ब्लॉकेजेस खड़े करे गए, इतनी ज्यादा प्रॉब्लम्स खड़ी करी गई कि आपका बनता हुआ रिश्ता कहीं ना कहीं टूट गया। आपके फैमिली मेंबर्स को तो लगा था कि अब रिश्ता पक्का हो जाएगा, लेकिन यहाँ पर इस महिला द्वारा, इस महिला ने आपके जीवन में इतने सारे ब्लॉकेजेस खड़े कर दिए, इस महिला ने आपके जीवन में इतनी सारी प्रॉब्लम्स ला दी कि आपका जो रिश्ता शायद बढ़ सकता था आगे, आपके रिश्ते में कहीं ना कहीं एक हैप्पीनेस आने के जो रास्ते थे उनको इन महिलाओं द्वारा कहीं ना कहीं ब्लॉकेजेस में बदला गया है। तो ऐसी कुछ महिलाएं हैं जिन्होंने बहुत ज्यादा कहीं ना कहीं साजिशें करी है और डियर आपके सपनों को तोड़ने का काम किया है। आपके जो भी सपने थे, आपके जो भी डिजायर थे, उनको तोड़ा है इन महिलाओं द्वारा। तो आपके दुश्मन है ये सबसे बड़ी महिलाएं और आपको पता है कि ये महिला कौन है, महिला दुश्मन आपकी कौन है। लेकिन देखो, आपके जो दुश्मन है, आपकी जो महिला दुश्मन है, जिसने धोखे से आपका पार्टनर छीना, जिसने धोखे से आपके रिलेशनशिप को कहीं ना कहीं ब्लॉक किया, आपके पार्टनर और आपके बीच में लड़ाई लड़वा दी, आप दोनों के बीच में ब्लॉकेजेस करवा दिए, है ना, बहुत सारी प्रॉब्लम्स करवा दी। तो अब यहाँ पर ये दिख रहा है कि सारी अक्कड़ उनकी निकलने वाली है, क्योंकि ये यहाँ पर कर्मा का कार्ड है। कर्मा का कार्ड ये बता रहा है कि आपके दुश्मन महिलाएं जो हैं, आपकी शत्रु महिला जो है, उसके जीवन में जो अभी कर्मा उसको भुगतना पड़ेगा, वो कर्मा देखकर शायद उसके नींदें उड़ जाएगी, उसकी लाइफ में ऐसे सिचुएशन आ जाएगी कि लोग उसको देख देख कर तरह तरह की बातें करेंगे। तो सारी अकड़, सारी हेकड़ी उस इंसान की निकलने वाली है, उस महिला शत्रु की, क्योंकि उसे कर्मा तो भुगतना ही पड़ेगा। यहाँ पर ये समझ लीजिए कि उसको कर्मा हंड्रेड परसेंट भुगतना पड़ेगा, क्योंकि आपके पार्टनर की जिंदगी में जो उसने गलत चीजें करी है, जो एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर बनाने की कोशिश करी, जो कहीं ना कहीं गलत रिलेशन को बढ़ावा देने की कोशिश करी, गलत रिश्तों को बढ़ावा देने की कोशिश करी, आपके नाम पर धब्बा लगाने की कोशिश करी, आपको गलत ठहराने की कोशिश करी, आपके साथ में लड़ाई झगड़े मारपीट करने की कोशिश करी, इन सब का कर्मा उस थर्ड पार्टी को जबरदस्त तरीके से भुगतना पड़ेगा। और डियर, ये आपकी जो महिला शत्रु है, जो थर्ड पार्टी हो सकती है या फिर कोई भी हो सकता है, तो उस महिला शत्रु को इतना ज्यादा सोचने पे मजबूर कर देगा, इतना ज्यादा सोचने पर कि इसको ऐसे डिप्रेशन हो जाएगा कि इसके ना जीने के रास्ते जो है पूरी तरह से तकलीफमय हो जाएंगे। आप समझ सकते हैं। देखिए, इन लोगों की वजह से, इन महिलाओं की वजह से आपको बहुत रोना पड़ा है, आपके दिल को बहुत ठेस पहुंची है, आपके जज्बातों को बहुत ठेस पहुंची है और इन महिलाओं की वजह से आपने बहुत बुरे दिन देखे हैं। ऐसा दिख रहा है मुझे कि इन महिलाओं की वजह से आपने जो बुरे दिन देखे, आपने जो बुरे हाल देखे हैं, अब उन बुरे दिन और बुरे हालों को आप कहीं ना कहीं फेस कर रहे हो और आपकी दिल से जो आह निकलती है ना, एक तकलीफ, कहते हैं ना कि एक अच्छा रिश्ता बनता हुआ लोगों ने तुड़वा दिया, आपकी शादी हो सकती थी, एक अच्छा घर बस सकता था, लेकिन शायद आपके दुश्मन महिला शत्रु को ये देखा नहीं गया कि आपका घर बस रहा है, शायद उनके बच्चों के घर नहीं बसे, शायद उनके बच्चों के जो है कहीं ना कहीं बेबी प्लान नहीं हुआ या फिर उनके घर में वो बच्चे नहीं है। तो यहाँ पर आपके बच्चों तक को होने से रोका गया है। तो ऐसे सिचुएशन यहाँ पर करी गई है। आपके शत्रु खून के आंसू रोएंगे डियर, क्योंकि उन्होंने वाकई में आपकी लाइफ को एक ऐसी सिचुएशन में लाके रख दिया है, एक ऐसे हालात में झूठ की भी हद होती है। आपके ऊपर झूठ झूठ बोल बोल के, झूठ के जो इल्जाम लगाए, जो आपके साथ में गंदी शक्तियां इन लोगों ने लगाने की कोशिश करी, गंदी चीजें आपके ऊपर छोड़ने की जो कोशिश करी है, अब डियर इनको दंड मिल रहा है। इनके साथ में ऊपर वाला जो है कर्मा कर रहा है। आपको पागल करने की जो साजिश करी थी इन लोगों ने, आपके शत्रु महिला जो थी उसने शायद आपके जीवन में है ना बहुत कड़ी नजर रखी थी डियर, और इतनी कड़ी नजर रखी थी कि आपके आसपास के लोगों को भी पता नहीं चलता था कि यही महिला है जो आपकी जिंदगी को कहीं ना कहीं तार तार कर रही है, यही महिला है जो आपकी लाइफ को कहीं ना कहीं प्रॉब्लम में लाने की कोशिश कर रही है। तो वो चीज मुझे यहाँ पर दिख रही है कि ये महिला आपके लाइफ में आ तो गई, इसने घुसने का सारे रास्ते ढूंढे हैं, किसी ना किसी तरह से इंटर हुई है आपके लाइफ में, आपसे दोस्ती करी, आपके फ्रेंड सर्कल से हो सकती है या फिर आपके परिवार वालों से दोस्ती करी, ताकि आपका जीना मुश्किल कर सके, ताकि आपके लाइफ का जीना मुश्किल कर सके। तो ऐसे हालातों को खड़ा करा है इस थर्ड पार्टी ने और इस महिला ने। तो डियर इसने घुस के आपके घर में, परिवार में, आपके रिलेशन में दरार ही लाई है। कोई समझौता नहीं कराया, कोई अच्छा रिश्ता जुड़वाया नहीं है। जो भी ये शत्रु महिला है, जो भी ये आपके जीवन में कहीं ना कहीं नेगेटिव जो महिला रही है, जिसकी वजह से आपने अपना भाग्य खो दिया। आपका भाग्य इतना अच्छा था, आपके पास में सब कुछ था, आपके रिश्ते को नजर लगाई है डियर इस महिला द्वारा। मुझे ऐसा दिख रहा है इस महिला के बहुत सारे मकसद थे आपके जिंदगी में शामिल होने के। एक तरह से अगर देखा जाए तो ये महिला आपके जीवन में शामिल तो हुई है, पर डियर इसके मकसद बहुत बुरे हैं, बहुत बुरे इसके मकसद हैं। और देखो ये महिला जो है ना, इसकी एक अलग ही बात है। ये अचानक से आपकी जिंदगी में कब आ जाती है, कब आपकी जिंदगी में आकर इसने प्रॉब्लम क्रिएट करी है, आपको खुद को पता नहीं चला, क्योंकि इसने बहुत मीठी मीठी बातें करी आपसे, बहुत मीठा मीठा रिलेशनशिप बनाया और अच्छे हालातों में यह आपको कभी ऐसा जताती नहीं थी कि यह आपका बुरा चाहती है। हालांकि इसके दिल में बहुत आग लगती थी जब भी आपके अच्छे हालात होते थे, अच्छा रिश्ता जुड़ता था, अच्छी चीजें होती थी, तो डियर इस थर्ड पार्टी को बहुत ज्यादा जलन होती थी, बहुत ज्यादा ज्वेलसी होती थी, है ना। एक तरह से ऐसा यहाँ पर दिखाई दे रहा है।
और इसने बहुत कुछ किया है आपके जिंदगी को तबाह करने के लिए। तो ये दिख रहा है कि ये जो आपके जीवन में एक महिला है जिसकी वजह से मुझे यहाँ पर कुछ महिलाएं ऐसी नजर आ रही है जो आपके बहुत दिल के करीब है। शायद हो सकता है आपसे बहुत अच्छी मित्रता है इनकी, बहुत ज्यादा इनका आपके घर में आना जाना है और डियर आप इनके साथ में बहुत फ्रेंडली रहते हैं बहुत ज्यादा। तो ऐसी कोई कई महिलाएं हैं जो आपके जीवन को कष्ट दे रही है, ऐसी कुछ महिलाएं हैं जो आपके जीवन में कहीं ना कहीं ब्लॉकेजेस खड़े कर रही है, धोखा आपके जीवन में दे रही है। तो डियर ये महिला जो है आपके लाइफ में कुछ ऐसी सिचुएशन खड़ी करी है जहां पर शायद आपसे आपके पार्टनर का रिश्ता टूट चुका है, आपसे आपके पार्टनर के रिश्ते में ब्लॉकेजेस आ गए हैं और मुझे दिख रहा है कि महिला शत्रु द्वारा आपने इतना रोया है, इतना रोया है कि आपके आंखें सूज चुकी है, आपके पार्टनर की कुछ यहाँ पर धोखाधड़ी हुई है, उसका भी यहाँ पर सच का पर्दाफाश हुआ है। लेकिन अभी तक यही महिला आपके पार्टनर के साथ में मिलकर कहीं ना कहीं आपके साथ में धोखा कर रही थी। तो कुछ महिला है जिसकी वजह से शायद आपने बहुत रोया है अपनी जिंदगी में, लेकिन इस महिला को दंड मिल रहा है, इस महिला को कर्मा भुगतना पड़ रहा है, इसकी जिंदगी में इतनी दिक्कत खड़ी हो गई है, इतनी सारी सिचुएशन खड़ी हो गई इस महिला की कि डियर इसकी जिंदगी में लड़ाई झगड़े बहुत हो रहे हैं। हर जगह पर लड़ाई, हर जगह पर झगड़ा, मतलब प्यार के इस धोखे से दूर हो चुके हो आप अब, क्योंकि इस इंसान ने प्यार से आपको धोखा दिया है, घर में कलेश करवा दी, लड़ाई झगड़े करवाए। तो जो भी महिला रही है उसने आपके जीवन में बहुत कलेश करवाए हैं। आप दोनों कपल को दूर करवाया, आप दोनों के बीच में ब्रेकअप करवाया, आप दोनों का रिश्ता तुड़वाया, झूठ पे झूठ बोले आपके पार्टनर से, सच कभी आपके पार्टनर को बताया नहीं। और डियर आपके पार्टनर के कान भरती आई है ये थर्ड पार्टी, है ना। और अब यहाँ पर इस थर्ड पार्टी जो रही है या फिर आपकी दुश्मन शत्रु महिला जो रही है आपके जीवन में, जो इसने ब्लॉकेजेस लाए, जो आपके जीवन में प्रॉब्लम्स क्रिएट करी है, अब इस महिला शत्रु को मैं देखूंगी, इस महिला शत्रु के हाल को मैं देखूंगी तो इसके जीवन में बहुत सारे ब्लॉकेजेस आने वाले हैं। करवा ये भुगतेगी डियर, क्योंकि जैसा करा है इसकी लाइफ स्टक हो जाएगी, जगल में आ जाएगी, कोई इसका अपना नहीं रहेगा, लोग इसको बहुत नजर रखेंगे, लोग इसकी हर हरकतों को देखकर इसके ऊपर उंगली उठाएंगे। तो ऐसी सिचुएशन दिख रही है कि आपकी लाइफ में जिस महिला ने इतनी ब्लॉकेजेस खड़ी करी है, इतनी प्रॉब्लम्स खड़ी करी है, अब उसकी जिंदगी में बहुत बड़े ब्लॉकेजेस आने वाली है, बहुत बड़ी मुसीबत आने वाली है और वो कभी भी आगे नहीं बढ़ पाएगी, कभी भी आगे। आपको रुलाया था, अब उसके जिंदगी में रोने के पल आ चुके हैं, रोना उसके भाग्य में लिख दिया गया है, सिचुएशन उसकी बहुत ज्यादा खराब होने वाली है। ओके डियर, तो ये है आपके दुश्मन, आपके हेटर्स, आपकी शत्रु महिला का कर्मा भी उसको मिल रहा है, उसको दंड भी मिल रहा है।
रास्ते उसके ऐसे हो गए हैं कि ब्लॉकेजेस वाले हो गए हैं, रातों को नींद नहीं आ रही, झूठ पे झूठ उसके सामने ऐसे पहाड़ बनाकर आते चले जा रहा है। जितने झूठ आपकी जिंदगी में उसने खड़े करे, 10 से 20 गुना उसकी जिंदगी में खड़े हो रहे हैं। एक तरह से कर्मा फेस कर रही है ये आपकी शत्रु महिला। ओके डियर, तो ये है आपकी शत्रु महिला की कुछ अनकही बातें जो कहीं ना कहीं उसने करी थी छुप छुप कर, जिनको पता नहीं था। और अगर आपको शक होता है कि ऐसी महिला है जो आपके जीवन में कहीं ना कहीं ब्लॉकेजेस करती है, ऐसी महिला है जो आपकी लाइफ को कहीं ना कहीं तोड़ती रहती है, तो ये महिला है जो वाकई में आपके जीवन में आ, मुश्किलें लाने का काम करती रहती है। देख लीजिए डियर कि आपसे कितना रेजोनेट करा है, क्या गाइडेंस मिला है और कितना आ, अगर रेजोनेट करा है तो लाइक एंड शेयर कीजिएगा। और जो लोग फर्स्ट टाइम चैनल पर आ रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। सपोर्ट करने के लिए बहुत बहुत थैंक यू। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे।